कितना टाइम हो गया जब से हम GTA 6 के बारे में बातें ही करते आ रहे हैं, बातें ही करते आ रहे हैं। अभी तक ना उसका कोई टीजर सामने आया, ना कोई ट्रेलर आया है, बस उसकी न्यूज़ आती रहती है कि उसमें वाइस सिटी का मैप आपको देखने को मिलेगा। आज तक की सबसे बड़ी गेम होगी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि बड़ी के साथ साथ वो सबसे महंगी गेम भी होगी, क्योंकि गेम की डेवलपमेंट पिछले आठ सालों से चल रही है। मतलब आप can you believe it, आप इस बात पर यकीन कर सकते हैं कि यार आठ सालों से किसी गेम की डेवलपमेंट होना, वैसे ही कोई नई बात नहीं है। साइबर पंक भी हमें पता है कि कितने सालों से डेवलपमेंट में थी और उसके बाद हम जानते हैं उसका कितना बुरा हाल हुआ। और इसी बात से सबक लेते हुए रॉक स्टार ये गलती नहीं करना चाहता कि आज जितनी GTA 6 की हाइप है और गेम को रिलीज अगर वो विदाउट बग्स फिक्सिंग के अगर कर देंगे तो उसका भी वही हाल होगा जैसा साइबर पंक का हुआ था। तो इसी वजह से उस गेम में टाइम लग रहा है। गेम पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है, मैं आप लोगों को जानकारी दे दूं। आप रेडिट पे बहुत सारे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, आप पढ़ लीजिए। और ऐसा नहीं है कि वो लोग गलत कह रहे हैं, क्योंकि देखो ये इतना बड़ा गेम है, ओपन वर्ल्ड गेम है, इसके अंदर पोस्ट प्रोडक्शन में इतना काम बाकी है जो आप सोच भी नहीं सकते यार। मतलब जो हम विदाउट ओपन वर्ल्ड गेम कोई खेलते हैं उसकी गेम को डेवलपमेंट होने में तीन साल लगते हैं और लगभग एक साल के आसपास उसे जाता है या छह महीने के आसपास जो टाइम जाता है वो सिर्फ उसके बग्स को फिक्स करने में, कि जो वहां पर प्लेयर्स बुलाए जाते हैं उन्हें खिलाया जाता है गेम्स को और उसे वो बग को फिक्स करते हैं कि कहां पर आपने जैसा बहुत बार देखा भी होगा कि अगर कोई वेपन यूज कर रहा है या कोई व्यक्ति कहीं जंप लगा रहा है तो वो उसमें बीच में गड्ढे में फंस जाता है, तो वो सारे बग्स होते हैं गेम के अंदर जिन्हें फिक्स करना बहुत जरूरी होता है, नहीं तो गेम का पूरी तरह से बेड़ा गर्क ही हो जाता है। और कितने सारे मीम्स बनाए गए साइबर पंक के टाइम पर। तो बस मैं आपको यही बताना चाह रहा हूं कि आप प्लीज थोड़ा सा पेशेंस रखिए। GTA 6 बहुत जल्द हमारे सामने रिवील होगी, लेकिन उसके लिए आपको कम से कम अभी दो साल का इंतजार करना होगा। अगर आप चाहते हैं उसकी फर्स्ट कॉपी आपके हाथ में आए तो उसमें अभी दो साल का टाइम और लगेगा। 2025 से पहले गेम रिलीज नहीं होने वाली। हाँ, 2024 में आपको इसका टीजर ट्रेलर वगैरह देखने को मिल जाएगा। हो सकता है इसकी रिलीज डेट भी रॉक स्टार कंपनी अनाउंस कर दे, लेकिन उसे भी पता है कि लोगों की कितनी एक्सपेक्टेशन है। और मैं आपको ये भी बात बता दूं कि ये गेम पूरी तरह से गेम चेंजर साबित होने वाली है। जी हाँ, मतलब ये गेम के अंदर इतना ज्यादा कुछ वो रेवोल्यूशन लेकर आ रहे हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। इतनी रियलिस्टिक चीजों उन्होंने इसमें डाली है। मतलब जी टी फाइव के अंदर जैसे हम बार्बर्स के पास जाते थे, मूवी सिनेमा वगैरह भी चले जाते थे, इसके अंदर उस चीज को और ज्यादा इनहेंस कर दिया गया है और ज्यादा रियलिस्टिक बना दिया गया है कि आप अलग-अलग तरह की चीजें उसके अंदर देख पाएंगे और चीजें फील कर पाएंगे, एक्सपीरियंस कर पाएंगे। और शायद बताया ये भी जा रहा है कि GTA 6 के अंदर शायद आपको वीआर मोड भी इन फ्यूचर देखने को मिल जाए। अब आप समझ सकते हैं कि अगर ऐसा होता है तो यार वो क्या ही चीज बन जाएगी। तो बस आप थोड़ा सा वेट कीजिए। मुझे ऐसा लगता है कि GTA 6 बहुत जबरदस्त गेम होने वाली है और सबसे महंगी गेम होने वाली है, गेम चेंजर साबित होगी और इसका जो मैप है वो भी बहुत बड़ा होगा। GTA 5 से डेढ़ गुना बताया जा रहा है, अब पता नहीं वो डेढ़ गुना होगा या डबल होगा। बाकी आप लोगों का इस बारे में क्या है कहना मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। आपको क्या लगता है GTA 6 में क्या चीजें इंप्लीमेंट होनी चाहिए जिसके बारे में मतलब कहीं ना कहीं आप चाहते हैं कि ऐसा हो।